Guys, Sanofi India limited ने 377 रुपीज़ ईच शेयर का डिविडेंड अनाउंस किया है। 377 रुपीज़ हर शेयर के लिए, हर एक शेयर के लिए। बहुत बड़ा लगता है, राइट? अगर आप इस शेयर को होल्ड कर रहे हो तो आपको ये बड़ा नहीं लगेगा, लेकिन अगर आपके पास ये नहीं है तो आपको बता दूं कि इसके एक शेयर का प्राइस 5,580 रुपये चल रहा है अभी। और आज के दिन ये कितना गिरा है? -6.45%। क्यों गिरा है? देखो, अगर आप नए हो तो आपको जानने की ज़रूरत है कि कभी भी कोई भी कंपनी डिविडेंड जब अनाउंस करती है तो उसका शेयर गिर के उस डिविडेंड को एडजस्ट करता है। तो ये वही एडजस्टमेंट है। गूगल में आप न्यूज़ वगैरह चेक करोगे तो आपको और कोई न्यूज़ नहीं मिलेगी, यही एक न्यूज़ है। लेकिन क्या ये डिविडेंड प्रोवाइड कर रहा है, इसीलिए इसमें इन्वेस्टमेंट अभी करना चाहिए? देखिए, चेक करते हैं। गाइस, मार्केट जस्ट बंद होने को ही है, अभी मार्केट बंद होने में जस्ट एक 11 मिनट बाकी है और मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो अभी के टाइम पे इसका प्राइस क्या चल रहा है? 5569 चल रहा है। और आप देख सकते हो ये इसका मंथली कैंडल्स का चार्ट है। तो स्टार्टिंग में जब ये लिस्ट हुआ था 2007 में, तो 2007 में ही ये 2009 तक में RSI देख सकते हैं नीचे था, ठीक है, 40 के नीचे था। और उसके बाद कभी भी इसका RSI 50 के नीचे आया नहीं, और ये अब पहली बार इसका RSI 50 के नीचे आया है, ठीक है। मतलब कि ये company, pharmaceutical company, consistent compounder रही है हमेशा। अभी देखिए, अगर ये यहाँ से ऊपर चला जाता है, राइट, अगर ये यहाँ से ऊपर चला जाता है और इसी तरह की ग्रोथ दोबारा दिखाने लगता है, तो इन फ्यूचर आपको ये जो फॉल है, ये जो बड़ा सा फॉल आपको दिख रहा है, क्योंकि मैं रेड करके दिखाता हूँ, ये जो बड़ा सा फॉल आपको दिख रहा है ना, ये फॉल आपको इस तरह का दिखेगा, या फिर हो सकता है कुछ इस तरह का दिखे, छोटा सा, ठीक है, या फिर इस तरह का दिखेगा। तो अभी के टाइम पे ये फॉल आपको बहुत बड़ा दिख रहा है, लेकिन इन फ्यूचर जब ये यहाँ से ऊपर जाएगा तो ये वाला फॉल आपको छोटा ही दिखेगा, इस तरह का या इस तरह का या तो इस तरह का दिखेगा। अभी अगर देखा जाए कि ये कितना गिरा है तो देखते हैं, चलिए यहाँ से कहाँ तक, यहाँ तक, लगभग यहाँ तक देखिए कितना गिरा है, 44.67% के आसपास, मतलब एक मोटा मोटी पकड़ लो तो 44% के आसपास तक अभी ये गिरा हुआ है। मतलब अगर ये यहाँ से पलटता है तो आपको 44% तो ये आपको टॉप पे जाते ही दे देगा। जैसे इसका ऑल टाइम हाई टच होता है तो 44% आपके हाथ में आ जाएंगे अभी इन्वेस्टमेंट करने वालों को, ठीक है। तो इसमें लेवल्स देखने से पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि इसमें प्रॉफिट्स किस तरह से मतलब डिस्क्लोज हो रहे हैं। देखिए, अभी ये जो आप देख रहे हो ये क्वार्टरली नेट प्रॉफिट का चार्ट है, ठीक है। ये एक एक कैंडल क्या है, 3-3 महीने के कैंडल्स हैं। तो अभी हमको यहाँ पे एक क्वार्टर ऐड होना बाकी है इस फाइनेंशियल ईयर के रिजल्ट के लिए, ओके, जो पिछले साल का रिजल्ट है, तो उसका रिजल्ट आना बाकी है। तो वो कितना होना चाहिए? तो वो होना चाहिए एटलीस्ट 238 से ज़्यादा, ठीक है, ये इससे ज़्यादा होना चाहिए। जो ये रिजल्ट आएगा ना वो उसका पहाड़ कम से कम इतना ऊंचा होना चाहिए, तभी इसमें थोड़ी बुलिशनेस दिखनी शुरू होगी।
अदरवाइज यहाँ पे अगर एनुअल नेट प्रॉफिट का हम लोग चार्ट देखेंगे तो ये जो रिजल्ट आपको दिख रहा है ना, ये पहाड़ जो दिख रहे हैं एक एक साल के, ये दिसंबर तक के ही है, पूरे के पूरे दिसंबर तक के हैं। तो बाकी चार्ट्स के जैसे ये मार्च तक के नहीं है। तो इस साल का ये फाइनल आप रिजल्ट मान के चल सकते हो। तो ये कितना है, ये इससे बहुत ज़्यादा नीचे है। तो क्वार्टरली में आप भले पिछले क्वार्टर के साथ, पिछले मार्च तक के रिजल्ट के साथ आप कंपेयर कर सकते हो, लेकिन एनुअल रिजल्ट आप देखोगे तो वो ऑलरेडी ख़राब दिख चुका है। तो हम लोग इस चीज़ को कंसिडर करेंगे अभी, ठीक है। जो हम लोग decision लेंगे तो इस चीज़ को हम लोग ध्यान में रखेंगे कि इसके रिजल्ट ख़राब हो चुके हैं। लेकिन ये भी याद रखना कि ये रिजल्ट इससे ख़राब हुआ है। देखो यहाँ पे जंप बहुत बड़ा था, ठीक है, लेकिन अगर आप इससे कंपेयर करोगे इसको तो ये जो फ्लो था ना, ये फ्लो बहुत हाई जाने का नहीं था। ये यहाँ पे सडनली जंप, यहाँ पे 2021 में बहुत सडन जंप आया था। अगर वो जंप भी नॉर्मल होता तो ये किस तरह का रहता, ये कुछ इस तरह का ही रहता जैसा ये अभी आया है। तो कंपनी मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं लग रही है, लेकिन फिर भी इसके बाकी के फंडामेंटल्स हम लोग थोड़ा चेक कर लेते हैं। देखिए मार्केट कैप कितना है, 12,837 करोड़ का है। इंडस्ट्री पी कितना है, 39.5, और स्टॉक का पी कितना है, बहुत कम है उससे, ठीक है। तो अभी ये क्या है, अंडर वैल्यूड है। ROC ROE देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है। डेट कितना है, बिल्कुल ना के बराबर। प्रोमोटर्स होल्डिंग कितनी है, बहुत अच्छी है, 60.4%, और इसमें से उन्होंने कुछ भी गिरवी नहीं रखा है। फ्री कैश फ्लो भी कंपनी के पास रखा हुआ है, फेस वैल्यू भी बहुत ज़्यादा है, इसके स्प्लिट होने के चांसेस भी हैं। यहाँ पे डिविडेंड तो कंपनी ने दे ही दिया है, बहुत बड़े बड़े डिविडेंड ये कंपनी देती है। आपने देखा अभी 300 से ज़्यादा रुपये का डिविडेंड अनाउंस किया है कंपनी ने पर शेयर पे। देखिए जिन लोगों को नहीं पता ये बनाते क्या हैं तो आप यहाँ देख सकते हो, पूरा आपको डायबिटीज़ ही दिखेगा, ठीक है, डायबिटिक डायबिटिक डायबिटिक। तो इससे ज़्यादा आप देखने की ज़रूरत नहीं है, पता है डायबिटीज़ कितने ज़्यादा होते हैं ना, हर तीसरे आदमी को, हर दूसरे आदमी को डायबिटीज़ है ही, तो इसीलिए ये कंपनी इतना ज़्यादा चल रही है। अभी देखिए इसकी वैल्यूएशन एक बार चेक करते हैं, तो इसकी वैल्यूएशन मीडियन कहाँ पर है, 29.5, मैंने पहले ही अभी बता दिया राइट, इसके इंडस्ट्री पी से ये नीचे चल रहा है। तो देखिए इसकी वैल्यूएशन अभी कम पे चल रही है, तो अभी ये क्या है, अंडर वैल्यूड है, अभी सस्ता है। ओके, सस्ता महंगा इस तरह देखा जाता है, प्राइस देख के नहीं देखा जाता। तो जिन लोगों को नहीं पता था वो कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं आपको ये पता था कि नहीं, ठीक है। तो इस तरह से पता चलता है कि अंडर वैल्यूड है या ओवर वैल्यूड है, या ओवर प्राइस्ड बोल सकते हैं, ओवर प्राइस्ड है या सस्ता है। देखिए यहाँ पे आके थोड़ा सा कंपनी में इंटरेस्ट थोड़ा कम हो जाएगा। CAGR जब आप देखेंगे तो डबल डिजिट में नहीं है, इनफैक्ट देखेंगे तो 3 साल का माइनस में है, ठीक है। तो CAGR अच्छा नहीं है, मतलब इसमें बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट नहीं होने वाला। और प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो प्रॉफिट ग्रोथ 10 इयर्स का, 5 इयर्स का तो 10% 12% है, लेकिन 3 साल का कितना है, 5%, और लास्ट 12 मंथ्स का -9%, ठीक है। तो CAGR और प्रॉफिट ग्रोथ देख के ये बिल्कुल भी इंटरेस्टिंग नहीं लगता।
बैलेंस शीट में भी जब आप आ जाएंगे तो रिजर्व्स इसके देखिए क्या हैवीली फॉल आया है, ठीक है, बहुत ही चिंता वाली बात है ये, रिजर्व्स में बहुत फॉल आया है। आप स्टार्टिंग से देखेंगे तो हमेशा से ये बढ़ा था, ठीक है, हमेशा से बढ़ा था। इनफैक्ट बस एक बार नहीं बढ़ा था, कब? जब ये कोविड आया था, तो कोविड के टाइम पे ये गिर गया था, फिर उसके बाद दोबारा बढ़ा, लेकिन अभी ये देखिए कितना हो गया है, बहुत कम हो गया है। जितना ये 2012 में था, 2012 में उतना हो गया ये अभी देख सकते हैं, यहाँ 1181 था, उसके बाद 1300 हो गया था 2013 में, और ये कितना हो गया अभी 1253, तो बहुत कम हो गया है। बोरोइंग्स देखेंगे तो बोरोइंग्स इनके पास नहीं थे, लेकिन दिसंबर 20 के बाद इन्होंने बोरोइंग्स लिए, फिर उसके बाद ये उतने ही बोरोइंग्स पे अभी चल रहा है। और फिक्स्ड एसेट चेक करेंगे तो फिक्स्ड एसेट्स भी इनके कम हो गए हैं, ठीक है। तो कंपनी में बहुत प्रॉब्लम चल रही है फिलहाल। कैश फ्लो भी हम लोग कभी चेक नहीं करते, लेकिन देखिए कैश फ्लो भी आप चेक करोगे ना तो यहाँ देखो, यहाँ पे कैश फ्लो था और अभी क्या हो गया, माइनस में, कैश फ्लो भी कम हो गया। शेयर होल्डिंग पैटर्न चेक करेंगे तो प्रमोटर्स ने अपना कोई कॉन्फिडेंस लूज नहीं किया, प्रमोटर्स ने अपना स्टेक होल्ड करके रखा हुआ है जैसा स्टार्टिंग से था उनके पास। और फॉरेन इन्वेस्टर्स को देखेंगे तो फॉरेन इन्वेस्टर्स ने अपना स्टेक आधा कर दिया है, लेकिन म्यूचुअल फंड ने अपने स्टेक को बढ़ा लिया है। तो म्यूचुअल फंड जो है, डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स जो है वो इसमें बुलिश है, फॉरेन इन्वेस्टर्स इसमें बेयरिश, और पब्लिक जितना होल्ड कर रही थी लगभग उतना ही होल्ड कर रही है। देखिए यहाँ पे आपको मालूम चलेगा कि सनोफी जो है वो कितना आपको कमा के देती है। यहाँ पे मैंने इसे सनोफी को निफ्टी 50 के साथ कंपेयर किया है और इसका मैक्सिमम का चार्ट देख रहे हैं। मैक्सिमम मतलब जब से सनोफी मार्केट में आया है तब से, ओके। तो तब से आप देखेंगे तो कभी सनोफी ऊपर रहता है, कभी निफ्टी ऊपर रहता है, है ना, फिर कभी फिर सनोफी ऊपर हो जाता है, फिर कभी निफ्टी फिर ऊपर हो जाता है। तो अभी के टाइम पे निफ्टी ऊपर चल रही है। जो रेड वाली लाइन आपको दिख रही है ये निफ्टी की है, और ये ब्लू वाली जो आपको डाउन में दिख रही है अभी के टाइम पे ये सनोफी की है। तो हो सकता है यहाँ पे लेने पर ये हो सकता है इन फ्यूचर फिर कभी निफ्टी को बीट कर दे। लेकिन आप अगर इसे किसी और शेयर के साथ जब कंपेयर करेंगे जैसे कि अबॉट इंडिया, तो आपको दिखेगा यहाँ पे डिफरेंस। ये देखिए सनोफी ने कितना कमा के दिया, 1223%, और अबॉट इंडिया ने उससे 4 गुना 4099%। देखिए सिप्ला से कंपेयर करें तो सिप्ला ने कितना दिया, 3342%, इसने कितना दिया, 1200। एक दूसरी इंडस्ट्री की कंपनी से अगर कंपेयर करें डिविस लैब, जो कि खुद भी बहुत ज़्यादा अभी के टाइम पे गिरी हुई है, लेकिन गिरने के बाद भी देखिए कंपैरिजन कितना है, ये 27,757% का इसमें ग्रोथ है और इसका कितना है, 2000। देख रहे हो, ज़मीन आसमान इसे कहते हैं। तो देखिए आपको अगर एक डिसेंट ग्रोथ वाली कंपनी चाहिए तो सनोफी को आप कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन कुछ और पॉइंट्स है जो आपको बताना ज़रूरी है जिससे कि आप इस पर डिसीजन ले सकते हो। देखो ईयर 2022 में इसका जो लोएस्ट ईयरली टारगेट होता है वो था 5845 का, ठीक है, यहाँ कहीं पे। तो पिछले ईयर का जो टारगेट था वो इसने हिट कर दिया यहाँ पे कहीं पे, और स्टॉक उस टाइम से यहीं पे चल रहा है। फंडामेंटल्स देखेंगे तो फंडामेंटल्स क्या है, अच्छे नहीं है, लेकिन फिर भी स्टॉक यहाँ से नहीं गिरा। ओके, यहाँ से गिरा नहीं है, लेकिन हाँ यहाँ से उठा भी नहीं है फिलहाल। तो ऐसा नहीं है कि गिरा नहीं है तो उठे, मतलब उठ ही जाएगा फ्यूचर में जाके, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन समझने वाली बात क्या है कि 2022 का जो लोएस्ट पॉसिबल जो हमारा इंडिकेटर बताता है, लोएस्ट जो इन्वेस्टमेंट पॉइंट था, SIP का पॉइंट था, वो इसने हिट कर दिया और उसी हिट वाले पॉइंट पे ये अभी चल रहा है। तो इसीलिए गाइज मैं एक Disclaimer भी दे रहा हूँ कि मेरे पास ये इस लेवल पे ऑलरेडी है, ठीक है, 5845 के लेवल पे ये ऑलरेडी है, लेकिन मुझे भी इसमें थोड़ा फेयर हो रहा है। मुझे भी ऐसा लग रहा है कि शायद ये यहाँ से और गिर जाए, क्योंकि आप देख सकते हो ये किस लेवल पे गिरा है। ये 2019 में जिस लेवल पे था उसी लेवल तक गिरा है ये। कोविड को तो भूल जाइए, कोविड का लेवल ये है, तो ये अपने 2019 के लेवल पे आ गया है। बहुत बड़ा फॉल है ये। लेकिन फिर भी हमने जब इसे मेजर किया तो ये कितना बड़ा फॉल था, 44% का। क्यों था 44% का? क्योंकि इसकी ग्रोथ ही बहुत स्लो रहती है, ठीक है। ऐसे नहीं जाता है ये ऐसे जाता है। ऐसे कौन जाता है? ऐसे गया था, जैसे अभी हमने कंपैरिजन किया तो डिविस लैब ऐसे जाता है, एबॉट को भी बोल सकते हैं कि वैसे जाता है, लेकिन सनोफी कैसे जाता है, इस तरह से। तो ये गिरेगा भी कितना, थोड़ा ही गिरेगा, क्योंकि गया ही थोड़ा ऊपर, जब थोड़ा ऊपर गया तो थोड़ा ही गिरेगा नीचे, है ना। तो ये कॉमन सेंस है। तो देखिए, अगर आप ईयरली टारगेट को रिस्पेक्ट करते हो, ईयरली जो लोएस्ट टारगेट होता है, ईयरली में मैं कितने टारगेट बताता हूँ, पहला बताता हूँ और दूसरा बताता हूँ, ठीक है। तो पहला जो इसका टारगेट था पिछले साल का, पहला टारगेट मतलब पहला जो SIP का टारगेट होता है, ठीक है, जहाँ पे हम थोड़ा सा पैसा लगाते हैं, वो था 6690 का, ठीक है, यहाँ पे कहीं पे। और दूसरा जो फाइनल हमारा टारगेट था वो था 5845 का, जो कि कहाँ पे था, यहाँ पे था। तो अगर आप लोएस्ट पॉसिबल SIP level पे इन्वेस्टमेंट करते हो ईयरली लेवल पे, तो यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, ठीक है। लेकिन फंडामेंटल्स हमने चेक कर लिया है, इसका जो बैलेंस शीट है वो बैलेंस शीट गड़बड़ चल रहा है अभी, तो उसको अगर आप कंसिडर करोगे तो इसमें आपको वेट करना बनता है। मेरा सजेशन ये होगा कि इसके एक क्वार्टर के ये रिजल्ट आने का वेट करो। जैसे मैंने कहा ना, पिछले साल के मार्च के जो रिजल्ट आए थे उससे अगर बेटर ये आता है इस साल के मार्च का रिजल्ट, तो आप इसमें एंट्री कर सकते हो। अदरवाइज़ मुझे लगता है इसमें थोड़ा सा रिस्क है, कुछ ना कुछ इसमें इश्यू है अभी फ़िलहाल के टाइम पे। वैसे तो सारी ही फार्मास्यूटिकल कंपनी में इश्यू चल रहा है, आप कोई भी फार्मा कंपनी पकड़ लो, इक्का दुक्का को छोड़ के बाकी सब में इशू अभी चल ही रहा है, ठीक है। तो अगर आपके पास कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट रखा हुआ है जिसे आप कई सालों तक आपको ज़रूरत नहीं है, तो वो थोड़ा मोड़ा अमाउंट यहाँ पे आप इन्वेस्ट करके रिस्क के तौर पे आप ले सकते हो। कंपनी छोटी नहीं है, कंपनी बुरी भी नहीं है, कंपनी अच्छी है, बस कंपनी की बैलेंस शीट अभी थोड़ी गड़बड़ चल रही है। और एक और न्यूज़ आई थी रिसेंटली, जो इनका इंसुलिन होता है ना, इंसुलिन जो इनकी दवाई होती है, उसका प्राइस इन्होंने 21% के आसपास गिरा दिया था, ठीक है। तो जब भी कोई कंपनी अपने प्रोडक्ट्स के प्राइस गिराती है तो वो शेयर फॉल करता ही है, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। पहली चीज़, फार्मा कंपनी में प्रेशर है, ये गिरेगा, ठीक है। पूरा का पूरा मार्केट गिर रहा है, ये गिरेगा। इसके फंडामेंटल्स थोड़े ख़राब हो गए, ये गिरेगा। इसने अपना प्राइस कम कर दिया प्रोडक्ट का, ये गिरेगा। इसने डिविडेंड अनाउंस कर दिया इतना बड़ा, तो ये गिरेगा, ठीक है। तो गिरने के रीजंस बहुत सारे कंपनी दे रही है मार्केट को, तो इसलिए ये गिरते जा रहा है। लेकिन हो सकता है कि ये एक इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन भी हो, इन्वेस्टमेंट का एक चांस भी हो। तो देखिए, मैं एक चीज़ सिंपल बता देता हूँ कि कंपनी भागेगी तो ऐसे तो नहीं भागेगी, मतलब आपको मौका ज़रूर देगी, तो इसको पलटने दो। अगर ये पलट जाता है और सपोज एक मान के चलो, अगर जैसे मान लो ये लेवल, ठीक है, ये लेवल क्या है, 6000 का लेवल है, राइट, देख लेते हैं। हाँ, तो ये देखिए ये लेवल क्या है, 6100 मान के चलो कि 6100 या 6050 का लेवल है। तो इसको जब ये तोड़ देगा ना एक अच्छे वॉल्यूम के साथ, जिस दिन इसमें एक अच्छा वॉल्यूम दिखा और इसको तोड़ता हुआ दिखा, उस दिन आप इन्वेस्टमेंट कर लो, ठीक है। वैसा भी कर सकते हो। खैर जो भी है वो आप अपनी मर्ज़ी से करना, अपने एनालिसिस के बाद करना। लेकिन जो भी कंडीशंस इसमें बन रहे थे, जो भी न्यूज़ की वजह से ये गिर रहा था या जो भी चीज़ें हैं, मैंने सब कुछ आपको बता दिया, ठीक है। तो इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। या आपके पास कोई और न्यूज़ है जिसकी वजह से ये गिरता हुआ आपको मिल रहा है, तो आप वो भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, ठीक है, मेरी हेल्प हो जाएगी, ठीक है। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब अगली वीडियो में।